Control system type. Actual क्या होता है, इंडस्ट्री में इंडस्ट्री में हमारे तीन तरह के CONTROL SYSTEM चलते हैं। एक होता है open loop system, open loop system. Open loop system होता है जो बिल्कुल ओपन होता है, जिसमें कोई फीडबैक नहीं आती। तो CONTROL SYSTEM बेसिकली किस आधार पे डिसाइड होते हैं, पहले हम बात करते हैं इसकी। तो control system are control system are decided control system are decided on the basis of of feedback. इसको हम FEEDBACK SYSTEM भी कह सकते हैं। तो ये हमारे फीडबैक, यहाँ पे हम लिख देते हैं फीडबैक। फीडबैक के आधार पर ये डिसाइड होते हैं। तो मैं यहाँ पे तीनों सिस्टम लिखता हूं और तीनों सिस्टम का आगे कवर करता हूं, ठीक है ना। यहाँ पे सीरियल नंबर, यहाँ पे टाइप ऑफ सिस्टम और यहाँ पे आएगा फीडबैक, यहाँ पे फीडबैक आएगा। अब फीडबैक हमारा दो तरह का होता है, एक होता है एक्चुएटर फीडबैक, एक्चुएटर फीडबैक और दूसरा होता है ऑब्जेक्ट फीडबैक। दो तरह का फीडबैक होता है, ठीक है ना। जो हमारा पहला सिस्टम है that is open loop system, open loop system.
पहला है हमारा OPENLOOP system. इस सिस्टम में एक्चुएटर का कोई फीडबैक नहीं आता और ऑब्जेक्ट का भी कोई फीडबैक नहीं आता। इसका मतलब है कि यहाँ पे कोई फीडबैक किसी का भी नहीं है। जैसे मान लो हमने कोई स्लाइड आगे चलानी है, जैसे मान लो ये हमारी मोटर है और इस मोटर से हमें ये स्लाइड चलानी है, ठीक है, और इस स्लाइड यहां पे हमने स्क्रू लगा दिया और ये नट लगा दिया और ये हमारी हो गई स्लाइड। यहां पे इस सिस्टम में ये हमारा स्लाइड है, ये स्लाइड जो है this is object. Slide क्या है? ऑब्जेक्ट। क्योंकि फाइनली किसको चलाना है? इस स्लाइड को। अगर हम स्लाइड का फीडबैक लेते हैं तो वो ऑब्जेक्ट का फीडबैक माना जाएगा। अब आप स्लाइड का फीडबैक के लिए क्या लगाओगे बोलो, क्या लगेगा इसमें? स्लाइड के फीडबैक के लिए हम क्या लगाएंगे? Linear scale. Linear scale, linear scale होता है ना, जब हम लीनियर में मेजरमेंट करते हैं तो वहां पे लीनियर स्केल लगाएंगे, या लीनियर, जिसको हम लीनियर एनकोडर भी कहते हैं, लीनियर एनकोडर। और ये जो मोटर है, मान लो ये कोई भी मोटर है, सर्वो मोटर है या एसी मोटर है, ये यहां पे कहलाएगा actuator. So this is actuator. ये क्या है? एक्चुएटर है। इसका मतलब यहां पे कि motor is actuator and slide is object. यहां OPENLOOP system है तो ना तो हमको मोटर की फीडबैक और ना ही ऑब्जेक्ट की फीडबैक, कोई भी फीडबैक हमें नहीं मिलेगी। ऐसा अगर सिस्टम है जहां पे आपने मोटर को कमांड दी, मोटर चल गई, अब मोटर चली नहीं चली और मोटर ने जिस चीज को चलाना है वो चला नहीं चला, ऐसा सिस्टम होगा वो OPENLOOP में कंसीडर होगा। ओपन का मतलब बिल्कुल ओपन, उसमें कोई फीडबैक, कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। दूसरा आता है सेमी क्लोज लूप।
Semi close loop system होता है, इसमें हमारी एक्चुएटर की फीडबैक आती है बट ऑब्जेक्ट की नहीं आती। मतलब सीधा सीधा है कि हमारा यहां पे एक्चुएटर कौन है, सर्वो मोटर। तो सर्वो मोटर की फीडबैक तो आएगी बट इसकी फीडबैक नहीं आएगी। जैसे सीएनसी वीएमसी मशीन होती है, सीएनसी वीएमसी मशीन में ऑब्जेक्ट की फीडबैक हम नहीं लेते, मतलब स्लाइडें जो चलती हैं means X axis, Z axis, Y axis, उसकी फीडबैक हम नहीं लेते। एक्सिस की फीडबैक लेंगे तो हमें क्या लगाना पड़ेगा वहां पे, लीनियर स्केल। तो ए, ए, लेकिन हमें कहां पे जरूरत होती है इसकी जरूरत हमें कब होगी, जब हमें बहुत ही फाइन और प्रिसाइज वर्क करना है तब। तो नॉर्मल प्रोडक्शन में इसकी आवश्यकता नहीं होती, लेकिन अगर मशीन टूल रूम में यूज हो रही है और एक्यूरेसी बहुत ज्यादा चाहिए तो यह फीडबैक भी रिक्वायर्ड होता है। ठीक है। तीसरा जो सिस्टम होता है that is close loop. Close loop system में दोनों फीडबैक आती है, yes and yes. Close loop में दोनों आएंगी, मतलब इसकी भी फीडबैक आएगी और इसकी भी फीडबैक आएगी। तो ऐसे सिस्टम को हम कहते हैं क्लोज लूप सिस्टम। तो अब से हमें फायदा क्या है, फायदा यह है कि अगर हम इसकी फीडबैक ले रहे हैं और बीच में जो कपलिंग लगी हुई है मान लो, और कपलिंग ब्रेक हो जाए तो ये तो आगे चलेगा नहीं। जब ये आगे नहीं चलेगा, ये चल रहा है, तो एक्चुअली फीडबैक हमने केवल इसकी ली और इसकी नहीं ली, तो उसमें मशीन को पता नहीं चलेगा, कोई अलार्म नहीं आएगा। यदि हमारा ओपन लूप है तो किसी की फीडबैक नहीं है, चले ना चले। अगर हमारा सेमी क्लोज लूप है, मोटर का फीडबैक आएगा कि मोटर रनिंग है, बट इसका फीडबैक ऑब्जेक्ट का नहीं आएगा, ऑब्जेक्ट चले या ना चले। तीसरा है close loop, close loop system, तो उसमें दोनों का फीडबैक आता है। तो हमारी सीएनसी वीएमसी मशीनों में जितने भी एक्सिस हैं, सेमी क्लोज लूप और ये एक्सिस की बात करें तो आ, स्पिंडल स्पिंडल हमारा इसमें स्पिंडल आता है। ऑब्जेक्ट फीडबैक को मैं यहां ले लूं और यहां पे एप्लीकेशन एप्लीकेशन लेता हूं। तो सीएनसी वीएमसी मशीनों में अगर मैं बात करूं तो ओपन लूप सिस्टम तो कहीं नहीं होता, but semi close loop system जो है वो होता है X Y and Z axis में, और जो क्लोज लूप सिस्टम है वो होता है स्पिंडल।
स्पिंडल में क्लोज लूप सिस्टम हम लगाते हैं। ठीक है, तो ये basically C N C V M C machine में control system type open loop semi close in C N C V M C machine, C N C V M C machine हो गई या कोई भी मशीन हो, इंडस्ट्री में कोई भी मशीन यूज होती है, सभी में ये सिस्टम तो काम करते हैं। तो ये फीडबैक बेसिस पे काम करते हैं। ठीक है, तो ये जो हमने वीडियो बनाया है ये फीडबैक सिस्टम को डिफाइन करने के लिए बनाया था। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना, शेयर करना। Thank you very much.